Bihar और Bihar की राजनीति के किस्से शायद ही कोई ना जानता हो। कहा तो यहां तक जाता है कि Bihar और यूपी से होकर ही दिल्ली तक की कुर्सी तय होती है। बीते एक साल में Bihar की राजनीतिक में अहम बातें क्या रही और आने वाले साल में इन बातों का क्या असर पड़ेगा, आज बात हम इसकी करेंगे। जाते जाते ये साल Bihar के सियासत और राजनीतिक में क्या क्या रंग छोड़े जा रहा है और इन रंगों का नए साल यानी कि 2022 में क्या असर पड़ने वाला है, बात इसकी करेंगे। बात होगी Bihar में उपचुनाव से लेकर लालू प्रसाद के Bihar आने तक, एनडीए में टूट से लेकर यूपी चुनाव तक, तेज प्रताप की नाराजगी से लेकर Tejashwi के गुपचुप तरीके से हुई शादी तक, चाचा भतीजे के बाद से लेकर विवाद तक। नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। सबसे पहले बात करते हैं लोजपा की, क्योंकि साल 2021 की शुरुआत में ऐसा घटना सामने आया जिससे Bihar की राजनीतिक या ऐसा कहें कि जिससे हर कोई सदके में आ गया था। चाचा पशुपति पारस और Chirag पासवान ने पार्टी के नेतृत्व को लेकर लंबा विवाद चला। अंत में जाकर लोजपा दो भागों में बढ़ चुका। आपको बता दें कि जून 2021 में ही पार्टी टूट चुकी थी और अक्टूबर में चाचा और भतीजे अलग हुए, यानी कि इनकी पार्टी अलग हुई। 5 अक्टूबर 2021 को दोनों के पार्टी को नया नाम मिला और नया चुनावी चिन्ह मिला। हालांकि पार्टी के दो भागों में बढ़ जाने से दोनों ही नेताओं को आगे भी खामियाजा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं पार्टी कमजोर पड़ी और वोटर भी बढ़ चुके हैं। इस साल Bihar की राजनीति के लिए खास इसलिए भी रहा क्योंकि गरीबों का मसीहा कहे जाने वाले लालू प्रसाद यादव छह साल बाद जनता के बीच आए थे। उपचुनाव को लेकर लालू प्रसाद यादव Bihar की धरती पर 24 अक्टूबर 2021 को आए। आपको बता दें कि चारा घोटाला में सजा पाए लालू प्रसाद यादव लंबे वक्त तक रांची के होटवार जेल में रहे। इस दौरान वे बीमारी के कारण इलाज के लिए रांची के रिम्स व नई दिल्ली के एम्स में रहे। खास बात यह है कि लालू इससे पहले तेज प्रताप यादव की शादी के दौरान ही पटना आए थे। आपको बताते चले, छह साल बाद यानी कि 25 और 27 अक्टूबर को उपचुनाव का प्रचार करने लालू प्रसाद यादव जनता के बीच गए। हालांकि लालू का कमाल उपचुनाव में देखने को नहीं मिला क्योंकि राजद जो है वो नहीं जीत पाई थी और ऐसा कहा जाने लगा कि लोकप्रियता जो है लालू प्रसाद यादव की वो Bihar में अब जाकर कम हो गई है। वही बात लालू के लाल तेज प्रताप यादव की करें तो इस साल तेज प्रताप यादव का बवाल भी चर्चा का विषय रहा। अपने ही पार्टी के खिलाफ मुखर होकर तेज प्रताप बोलते रहे। आरजेडी में तेज प्रताप का बवाल चरम पर रहा। यह भी कहा गया कि लालू प्रसाद यादव को दिल्ली से Bihar इसलिए लाया गया है ताकि तेज प्रताप यादव को शांत कराया जा सके। Bihar उपचुनाव की चर्चा खूब रही क्योंकि Bihar में महागठबंधन भी टूटा। कन्हैया कुमार सीपीएमएल से हटकर कांग्रेस में आ गए, उनको भी भारी हार का सामना करना पड़ा। कांग्रेस का हाल तो सांप छुछुंदर वाला हो गया।
और उपचुनाव के बाद तो कांग्रेस जैसे कहीं गुम सी ही हो गई। वहीं राजद का पासा भी उल्टा पड़ा। लालू की तबीयत खराब होने के बावजूद प्रचार करने आए, लेकिन इसका कोई फायदा राजद को मिलता नहीं दिखा। अब बात लालू के छोटे लाल यानी कि Tejashwi yadav की, क्योंकि इस साल अगर सबसे ज्यादा Bihar की सियासत में किसी की चर्चा हुई तो वो थे tejashwi yadav. आपको बता दें कि tejashwi yadav चुनाव से ले, चुनाव के पहले से लेकर बाद तक, Bihar से लेकर दिल्ली दौरे तक और गुपचुप तरीके से शादी करने के बाद चर्चाओं में बने रहे हैं। 9 दिसंबर को tejashwi yadav ने चोरी छिपे क्रिश्चियन लड़की से दिल्ली में शादी कर ली। फिर चर्चा उनके Bihar आने की और अब Bihar आने के बाद अंत में चर्चा इस बात की कि रिचेल यानी कि tejashwi yadav की पत्नी का नाम रिचेल से राजश्री कर दिया गया है, तो क्यों क्रिसमस मनाने के लिए Tejashwi और रिचेल दिल्ली गए। कुल मिलाकर लालू परिवार पूरे साल खबरों में बना रहा। अब बात एनडीए के सरकार की, तो आपको बता दें कि एनडीए सरकार में ऊपर से सब कुछ ठीक है, लेकिन अंदर ही अंदर घमासान मचा हुआ है। एक ही मुद्दे पर सरकार दो भागों में बढ़ चुकी है, चाहे बात शराबबंदी कानून की हो, Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की हो या फिर जातीय जनगणना की हो, ऐसा एक भी मुद्दा नहीं जहां ये साथ नजर आए हों। पर सरकार साथ में चल रही है और डबल इंजन की सरकार Bihar में फिलहाल है। बहुत खींचातानी के बाद अगर बात करें तो अब जो है यूपी में साथ होने का दावा किया जा रहा है कि यूपी चुनाव में जदयू और बीजेपी साथ होगी। वहीं ये साल जाते जाते इस बात का संदेश दे रहा है कि एनडीए की सरकार डगमाडोल की स्थिति में है। मुकेश सहनी और मांझी दोनों ही एनडीए की सरकार से नाराज चल रहे हैं। सरकार गिराने की बात बार बार बोल रहे हैं। जैसे तैसे डैमेज कंट्रोल किया जा रहा है। मांझी के द्वारा ब्राह्मणों को लेकर कहे गए अपशब्द की आग तो नए साल में भी खत्म होने की संभावना नजर नहीं आती है। आने वाले साल में Bihar की राजनीति पर बड़ा फेरबदल होने वाला है। विपक्षी दल तो ये दावा कर रहे हैं कि सरकार गिरने वाली है और जैसे हालात बन रहे हैं ऐसा लगता भी है कि कुछ भी हो सकता है। आने वाला साल Bihar की राजनीतिक में क्या रंग ला सकता है। जातीय जनगणना की बात करने वाले Tejashwi ने अलग धर्म की लड़की से शादी कर ली है। नरेंद्र मोदी के हनुमान यानी कि chirag paswan ने अपने रास्ते अलग कर लिए हैं। तेज प्रताप जो कि अपनी ही पार्टी और परिवार के विरोध में थे वो चुप हो गए हैं। मांझी और मुकेश सहनी की मुलाकातें होने लगी है। nitish kumar ने जनता के महत्व को समझते हुए जनता दरबार एक बार फिर से शुरू कर दिया है। बीजेपी नेता कभी मांझी तो कभी मुकेश सहनी को मनाने में लगा हुआ है। अब देखना यह है कि Bihar की राजनीति नए साल में क्या कुछ नया रंग दिखलाती है। आपको क्या लगता है? आप भी अपने सुझाव हमें कमेंट के जरिए दीजिए। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे Youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।